हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्रा शेयर कर रहा हूँ जिसका नाम है Prana Mudra. Prana Mudra का इम्पोर्टेंस प्री मेनोपॉज स्टेज में और मेनोपॉज स्टेज में जितना होता है इतना और कोई व्यक्ति के लाइफ में नहीं होता है। मींस अगर Prana Mudra किसी भी व्यक्ति को आप दोगे तो हर स्टेज में काम आएगा, लेकिन प्री मेनोपॉज स्टेज में और मेनोपॉज में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ये सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंट रहता है इसका बेनिफिट्स। सो वो मुद्रा के बारे में आपको मैं शेयर कर रहा हूँ आज। इस मुद्रा के साथ ऐसी एक प्राणायाम सीक्वेंस है जो आप किसी भी लेडीज़ को दोगे जिनका एज लगभग 42 से लेके 48 के बीच में होगा, तो वो उनको बहुत फ़ायदा करेगा। पिछले ऑडियो के बाद मुझे कुछ टीचर्स के एसएमएस आए ये बताने के लिए कि सर हम लोग, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ जो सबसे मेन कंप्लेन रहती है वो है feeling of tiredness, feeling of lethargy, muscle weakness, pessimistic feelings, timid feelings, feelings of crying, depression for unknown reason. तो ये बहुत सारी बातें, इसका जो रूट कॉज होता है वो है कि जो मेनोपॉज, प्री मेनोपॉज स्टेज में या मेनोपॉज स्टेज में जो लाइफ के जो चेंजेस हो रहे हैं आपके साथ, जो फिजिकल चेंजेस हो रहे हैं, इमोशनल चेंजेस हो रहे हैं, उसके लिए ये सब सिम्टम्स बहुत खुल के बाहर आते हैं इस स्टेज में। और हमारे इतने साल के प्रैक्टिस में हमने देखा है कि Prana Mudra ऐसे स्टेज में बहुत काम आता है, बहुत ज़्यादा काम आता है। तो मैं आपके साथ वो सीक्वेंस शेयर कर रहा हूँ प्राणायाम का, जिससे जो सीक्वेंस में अगर Prana Mudra लगाया आपने तो बहुत बेनिफिट देगा आपको। और आपके कोई भी स्टूडेंट्स, लेडीज स्टूडेंट्स जो 41, 42 के एज से लेके 47, 49 तक होते हैं, जहाँ प्री मेनोपॉज और मेनोपॉज का स्टेज आता है, वहाँ पे उनको कोप अप करने में बहुत हेल्प करेगा। 7 से 10 दिन में फ़र्क पड़ेगा और अगर आप पूरा महीना करोगे तो 80-90% आपको रिजल्ट्स दिखेंगे। पर ये मुद्रा और ये ब्रीदिंग सीक्वेंस जो बता रहा हूँ मैं, वो आपको कंटिन्यू करना है लगभग 4-5 साल। ये मुद्रा इतना अच्छा है कि आपको पूरे 4-5 साल जो भी सिचुएशंस हैं वहाँ कोप अप करने में हेल्प मिलेगा, आपकी एनर्जी बढ़ी रहेगी, आपकी एनर्जी अलाइनमेंट में रहेगी और आप जो भी लाइफ में चेंजेस हो रहे हैं मेंटली, इमोशनली, फिजिकली आप उसे कोप अप कर पाओगे। The pranayama sequence is as follows. सबसे पहले, जैसे पिछले वीडियो में बताया था मैंने कि वॉक करना है। वॉक करने से बॉडी में एनर्जी सर्कुलेशन होता है और ब्लड सर्कुलेशन भी होता है। तो लगभग 5 मिनट वॉक करना है। ये वॉक पहले स्लो शुरू करना है, जैसे आपका बॉडी और फ्री होगा तो आपको ब्रिस्क वॉक करना है। आपका हैंड मूवमेंट अच्छा होना चाहिए और बड़े-बड़े स्टेप लेके ब्रिस्क वॉक, डीप ब्रीदिंग करके करना है आपको। जब तक आपको बॉडी वार्म लगे, आपको ज़रा सा पसीना आ जाए, तब तक आपको अच्छी तरह से वॉक करना है। लगभग 5 मिनट में आपको ये फीलिंग आपको आ जाएगी कि बॉडी फ्री हो गई है, मैं स्लाइटली स्वेट हो रहा है मुझे। इसके बाद आपको स्ट्रेट बैठ जाना है, या फिर आप सुखासन में बैठोगे या फिर आप चेयर पे बैठोगे, कोई बेंच पे बैठोगे, बिल्कुल स्ट्रेट बैठ जाना है। स्ट्रेट बैठ के 30 सेकेंड या 1 मिनट तक अपने आप को रेस्ट देना है। ये हो जाने के बाद आपको Prana Mudra लगाना है और बेली ब्रीदिंग शुरू करनी है। बेली ब्रीदिंग का रेशियो होगा 3 सेकेंड का इनहेलेशन और 3 सेकेंड का एक्सहेलेशन।
एक्सहेलेशन करते वक्त आप अपने बेली के पार्ट को अंदर खींचोगे, अंदर की तरफ, टुवर्ड्स इनसाइड, टुवर्ड्स द स्पाइन, और ये आप मेंटेन करोगे लगभग आप 40 से 50 बार आप करोगे बेली ब्रीदिंग। 10 बार बेली ब्रीदिंग करनी है आपको, फिर आपको बीच में आपको 30 सेकेंड रुक जाना है, फिर से आपको कंटिन्यू करना है। ऐसे करके 10-10 के आप 4 या 5 सेट फिनिश करना है बेली ब्रीदिंग के। बेली ब्रीदिंग पूरा होने के बाद फिर से 30 सेकेंड रेस्ट लेना है। सेकेंड राउंड फिर से बेली ब्रीदिंग करनी है, लेकिन इस बार आपको बेली ब्रीदिंग के साथ आपको ऐड करना है अश्विनी मुद्रा। मीन्स इनहेल करोगे आप 3 सेकंड के लिए, जब आपका बेली हल्का सा बाहर आएगा, एक्सहेल करोगे आप जब भी आप बेली अंदर खींचोगे, लेकिन बेली अंदर खींचने के साथ साथ आप अश्विनी मुद्रा भी करोगे, यानी कि एनल कॉन्ट्रैक्शन भी करोगे। तो ये भी आपको करना है, लगभग 30 बार करना है। मतलब इनहेल करोगे तो बेली हल्का सा बाहर आएगा, जब एक्सहेल करोगे तो बेली अंदर लेते लेते आपको एनल कॉन्ट्रैक्शन या अश्विनी मुद्रा भी करना है, और वो करने में आपको 3 सेकेंड या 4 सेकेंड लग सकते हैं। 10 बार करना है, 20 सेकेंड बीच में रेस्ट करो, फिर से 10 बार करो, ऐसे करके आपको 30 बार अश्विनी मुद्रा के साथ बेली ब्रीदिंग कंप्लीट करनी है। ये पूरा होने के बाद आपको करना है उड्डियान बंध। उड्डियान बंध में हम पहले इनहेल करते हैं तो same as belly breathing inhale करते हैं हम लोग। एक्सहेल करने के बाद हम बेली को अंदर खींचते पहले टुवर्ड्स द स्पाइनल कॉर्ड, फिर हम ऊपर खींचते हैं, बॉडी जरा सा फॉरवर्ड आता है। ये पोजीशन आपको लगभग 6 से 10 सेकेंड मेंटेन करना है। Then it's up to your capacity, but ये धीरे धीरे मेंटेन करना है और हर एक उड्डियान बंध छोड़ने के बाद लगभग 5-7 सेकेंड रुकना है, क्योंकि प्राण फिर से बॉडी में नीचे आएंगे, तो वो आपको मेंटेन करना है 5-7 सेकंड तक। और ऐसे धीरे धीरे आपको 11 उड्डियान बंध पूरे करने हैं। 11 उड्डियान बंध पूरा करने के बाद आपको फिर से रेस्ट करना है 30 सेकंड तक। इसके बाद करना है आपको शीतकारी प्राणायाम। अब शीतकारी प्राणायाम में आपको मुंह से इनहेल करना पड़ता है और नाक से एक्सहेल करना पड़ता है। तो inhalation will be longer, exhalation will be shorter. मतलब लगभग समझो आपको 4-5 सेकंड का इनहेलेशन होगा तो आपका 3 सेकंड का एक्सहेलेशन होगा। शीतकारी प्राणायाम करते करते आपको फील करना है कि जो आप ब्रीदिंग के साथ में जो ठंडक महसूस करते हो अपने फेस में, अपने गम्स में, अपने टंग में, अपने गले में, छाती में, वो ठंडक आपके छाती तक, आपके पेट तक धीरे धीरे नीचे उतर रही है। ये आपको फील करना है शीतकारी प्राणायाम करते करते। शीतकारी प्राणायाम एक साथ 30 नहीं करना है, लगभग आपको 10 रेपिटेशन करना है एक राउंड में, फिर थोड़ा रेस्ट करना है 20 सेकंड का, फिर आपको फिर 10 करना है, फिर फिर 10 करना है। ऐसे आपको 30 रेपिटेशन शीतकारी प्राणायाम के फिनिश करने हैं और बाद में फिर से रेस्ट करना है 20 सेकंड तक। शीतकारी प्राणायाम पूरा करने के बाद आपको करना है कपालभाति प्राणायाम। अब यहाँ पे आपको स्ट्रेट बैठना है बिल्कुल, और कपालभाति करना है मध्यम गति से, यानी कि 1.5 सेकंड में एक स्ट्रोक, बेली स्ट्रोक करना है आपको। तो कपालभाति धीरे धीरे करना है, लगभग आपको 200 कपालभाति करने हैं इसमें। और ये करने के वक्त आपको ज़रा भी स्ट्रेन नहीं करना है, ज़रा भी रश नहीं करना है ब्रीदिंग फास्ट करने के लिए। आपको मध्यम गति से मध्यम स्ट्रोक लेके, मध्यम बेली स्ट्रोक पुलिंग लेके आपको आराम से करना है 1.5 सेकंड में एक कपालभाति। तो समझो आपने एक राउंड किया पचास ब्रेथ का, फिर आपने बीस तीस सेकेंड रेस्ट लिया बीच में, फिर आपने एक राउंड किया पचास ब्रेथ का। ऐसे शुरुआत में आप सौ ब्रेथ कर सकते हो, फिर धीरे धीरे उसको थर्ड फोर्थ वीक में आप डेढ़ सौ ब्रेथ करना, फिर आपको दो सौ ब्रेथ करना है। तो ऐसे लगभग आपको डेढ़ सौ से दो सौ कपालभाति ब्रीदिंग करनी है मध्यम गति से। फिर आपको फिर से रेस्ट करना है लगभग तीस सेकेंड का। कपालभाति के बाद करना है खेचरी मुद्रा। टंग को रोल अप करना है पूरा ऊपर, पीछे लगाना है और आपको खेचरी मुद्रा करना है। आंख बंद करनी है, बिल्कुल ब्रीदिंग को शांत करना है और ध्यान पूरा अंदर लेके जाना है। और यहाँ आपकी ब्रीदिंग जितनी लेंदी हो सके, कोई चार सेकेंड इनहेल कर सके, कोई छः सेकेंड इनहेल कर सके, जितना लेंदी ब्रीदिंग कर सको उतना करना है आपको। और ये ब्रीदिंग करनी है आपको लगभग 21 बार। तो 21 बार खेचरी मुद्रा में डीप ब्रीदिंग करनी है आपको। और इसमें मैं टाइम बताऊंगा नहीं क्योंकि टाइम आपकी ब्रीदिंग के हिसाब से है, तो आप अगर छः सेकंड कर सको ब्रीदिंग इन ब्रीदिंग आउट तो वो करो, आठ सेकंड कर सको तो आप वो करो, चार सेकंड भी करोगे चलेगा, लेकिन 21 बार बहुत धीरे धीरे ब्रीदिंग करनी है। ये करते करते आपके मुंह में बहुत सलाइवा जमा होगा, वो सलाइवा निकल जाना है पूरा आपको। और ये फिनिश करने के बाद फिर से आपको तीस सेकेंड रेस्ट करना है। खेचरी मुद्रा पूरा होने के बाद आपको Prana Mudra छोड़ देना है। आपने इतनी देर तक Prana Mudra लगा के रखा था, अभी वो छोड़ देना है और फिर शुरू करना है अनुलोम विलोम। और ये अनुलोम विलोम भी यहाँ पे ब्रीदिंग रेशियो होगा, इनहेलेशन में चार सेकेंड, एक्सहेलेशन में चार सेकेंड। और जब आप एक्सहेल करते हो तभी आपको हल्का सा बेली और पेल्विस पार्ट पुल करना है अंदर। और ये अनुलोम विलोम आप कंटिन्यू करोगे लगभग तीन से पाँच मिनट तक। धीरे धीरे करना है, कोई टाइम आप, आपको को, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। तीन से पाँच मिनट करोगे आप ढाई ढाई के दो सेट कर सकते हो या फिर लगातार पाँच मिनट कर सकते हो अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम पूरा करने के बाद आपको फिर से तीस सेकेंड रेस्ट करना है और बाद में करना है भ्रामरी प्राणायाम ग्यारह बार। भ्रामरी प्राणायाम करते वक्त आपको अनहत मुद्रा लगा के छाती पे रखना है उसको। अनहत मुद्रा आपको अपने छाती के अंदर वाइब्रेशन फील कराएगा। जब आप भ्रामरी करते हो, साउंड जो भ्रामरी का साउंड निकालते हो तो आपको वाइब्रेशन फील होंगे छाती में। तो हर भ्रामरी के साथ आपको ब्रीदिंग आउट जितना लेंदी हो सके उतना करना है आपको। और वो ब्रीदिंग आउट करते वक्त जो वाइब्रेशंस होंगे, जो आपको छाती में वाइब्रेशंस फील होंगे, उसको कंप्लीटली आपको फील करना है। भ्रामरी का साउंड आप नाक से करोगे लेकिन आपको वाइब्रेशन फील करना है जहाँ आपका हाथ लगा हुआ है छाती पे। ये करना है आपको ग्यारह बार। ग्यारह बार पूरा करने के बाद आपको बिल्कुल पीसफुल लगेगा, बहुत शांत लगेगा, आपकी एनर्जी बिल्कुल स्टिल डाउन हो जाएगी, आपको अंदर से बहुत ही एक साइलेंस फील होगा। ये साइलेंस को एब्जॉर्ब करना है, मेंटेन करना है। आप अपना कोई भी जो फेवरेट मंत्र जाप है वो कर सकते हो आप, आप कोई भी ध्यान मेथड करना है वो कर सकते हो, आप कोई म्यूज़िक लगा सकते हो और वो म्यूज़िक सुन सकते हो, या आप सिंपली सोफ़ा पे आराम से टेका दे के लेट सकते हो या शवासन में लेट सकते हो, whatever you feel like it. But इसके बाद आपको कम से कम पाँच मिनट बिल्कुल साइलेंस में शांत बैठना है। और वो साइलेंस और वो जो शांत बैठोगे आप अंदर, पीसफुलनेस जो फील करोगे, वो आपके बॉडी में सारी हीलिंग करेगा। वो साइलेंस आपके बॉडी में कण कण में प्राण शक्ति के साथ फैलेगा और आपके बॉडी में जो भी इमोशनल या मेंटल ब्लॉक्स है उसको अपने आप अंदर फ्री करेगा।
ये सीक्वेंस आप अपने स्टूडेंट्स को सिखा के देखिए। अगर आपको ऐसे कोई सिम्टम फील हो रहा है तो आप करके देखिए, और इसके बारे में कोई भी बेनिफिट्स आपको फील हो तो आप प्लीज़ मुझे फीडबैक में बताना। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। Thank you for now, bye bye.